Welcome back to our YouTube channel once again. Friends, again हम आ चुके हैं आपके लिए CoinsWitch application का एक और ट्यूटोरियल लेकर, और आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल में बताएंगे आपको किस तरह से स्टेप बाय स्टेप तरीके से CoinsWitch application के अंदर में अपनी बैंक डिटेल को ऐड करना होता है और बैंक डिटेल को ऐड करते समय आपको किन किन बातों को ध्यान रखना होता है सो that आपकी जो Bank Account verification है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो सके। दोस्तों एक बार फिर से हम आ चुके हैं यहाँ पर अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, और मोबाइल में सबसे पहले हमें ओपन करना है Coinswitch application. Coinswitch application को जैसे ही आप अपने मोबाइल में ओपन करेंगे तो आपके सामने एप्लीकेशन का कुछ इस तरह का होम पेज ओपन हो जाएगा। इन केस अगर आप अपने CoinsWitch application के अंदर में ऑलरेडी लॉगिन हैं, अगर आप अपने CoinsWitch application के अकाउंट में लॉगिन नहीं हैं तो सबसे पहले आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना है। उसके बाद जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने एप्लीकेशन का कुछ इसी तरह का होम पेज ओपन हो जाएगा। और CoinsWitch application के अकाउंट को ओपन करने के बाद एप्लीकेशन के अंदर में अपनी बैंक डिटेल को ऐड करने के लिए आपको simply on the bottom right इस प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज में आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शन आपको शो हो जाएंगे और यहाँ पर आपके प्रोफाइल नेम के नीचे सबसे पहला ऑप्शन आपके पास आता है यूजर वेरिफिकेशन का। इस स्टेप को हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारी जो सारी डिटेल है वो 100% वेरीफाइड हो चुकी है। बैक आएंगे। इसके बाद जो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आता है वो आता है नीचे बैंक डिटेल्स का। सो अपने Bank Account को यहाँ पर ऐड करने के लिए आपको सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आपके पास आता है अकाउंट नंबर का। सो यहाँ पर आपको अपने बैंक का अकाउंट नंबर एंटर करना है जिस बैंक डिटेल को आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं। और यहाँ पर जिस भी Bank Account की डिटेल आप ऐड करने जा रहे हैं आपको उस डिटेल को ऐड करने से पहले इस बात को मेक श्योर कर लेना है कि आपके बैंक डिटेल में और जो पैन कार्ड आपने यहाँ पर सबमिट किया है उसमें जो भी आपकी नेम है, जो भी आपका एड्रेस है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो सेम होनी चाहिए, उसमें कोई भी मिसमैच नहीं होना चाहिए, अदरवाइज आपकी Bank Account detail यहाँ पर रिजेक्ट हो जाएगी। सो फटाफट से यहाँ पर सबसे पहले अपना Bank Account Add करेंगे। सो कुछ इस तरह से फर्स्ट फील्ड में आपको अपना Bank Account number type करना है और जो भी Bank Account number आपने यहाँ पर फर्स्ट फील्ड में टाइप कर रखा है सेम यही Bank Account number आपको अगेन नीचे सेकंड फील्ड में टाइप करना है।
और दोनों ही फील्ड में जो भी Bank Account नंबर आप यहाँ पर टाइप करेंगे, इनके बीच में कोई भी मिसमैच नहीं होना चाहिए, कोई भी टाइपिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज आपका Bank Account नंबर यहाँ पर मिसमैच शो करेगा। इसके बाद नेक्स्ट फील्ड आपके पास यहाँ पर आती है आईएफएससी कोड की। यहाँ पर आपको अपने बैंक ब्रांच का आईएफएससी कोड एंटर करना है। सो कुछ इस तरह से आपने बैंक का आईएफएससी कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद नेक्स्ट फील्ड आपके पास आती है सेलेक्ट अकाउंट टाइप की, और यहाँ पर आपको अपना अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है। अगर आपका सेविंग अकाउंट है तो आपको सेविंग सेलेक्ट करना है, और अगर आपका करंट अकाउंट है तो आपको करंट यहाँ पर सेलेक्ट करना है। सो हमारा जो Bank Account है वह है सेविंग अकाउंट्स, तो हम पहले वाले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट रहने देंगे। इस तरह से यहाँ पर जैसे ही आप अपने अकाउंट की सारी डिटेल एंटर कर देते हैं, इसके बाद नीचे सबमिट का ऑप्शन आपके पास एक्टिवेट हो जाता है। सबमिट पर क्लिक करने से पहले आपको अपने अकाउंट की डिटेल को एक बार अगेन रीचेक करना है स्टेप बाय स्टेप। अगर यहाँ पर कोई मिस्टेक है तो उसको आपको करेक्ट करना है और इसके बाद आपको नीचे क्लिक करना है सबमिट पर। सबमिट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो अगर आपने CoinsWitch एप्लीकेशन के अंदर में 4 डिजिट का ऑथेंटिकेशन पिन सेट कर रखा है तो उस पिन को आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद CoinsWitch एप्लीकेशन की तरफ से जो भी Bank Account आपने यहाँ पर ऐड किया है उसमें वन रुपीज क्रेडिट किया जाता है जस्ट फॉर वेरिफिकेशन, और साथ ही साथ आपको आपकी मेल आईडी पर एक ओटीपी रिसीव होगा जो आपने CoinsWitch एप्लीकेशन के अंदर में लिंक कर रखी है। सबसे पहले आपको अपने मेल आईडी को ओपन कर कर उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करना है। अगर विद इन 60 सेकेंड आपके पास ओटीपी रिसीव नहीं होता है तो नीचे अगेन आपको क्लिक करना है रिसेंड पर, आपको आपके रजिस्टर्ड मेल आईडी पर ओटीपी रिसीव हो जाएगा। सो फटाफट से अपने उस वाले मेल बॉक्स को ओपन करते हैं जो हमारे CoinsWitch एप्लीकेशन के साथ में लिंक्ड है। रिफ्रेश करेंगे मेल को। सो हमारे पास यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लेटेस्ट मेल आ रखी है CoinsWitch की तरफ से। मेल को ओपन करेंगे। मेल को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी आपकी अकाउंट डिटेल आपने फिल की थी वो शो हो जाएगी। इसको आपको क्रॉस चेक करना है और इसके जस्ट नीचे आपको जो भी ओटीपी रिसीव हुआ है वो शो हो जाएगा। इस ओटीपी को आपको CoinsWitch एप्लीकेशन के अंदर में एंटर करना है। बाहर आएंगे एप्लीकेशन से, अगेन जाएंगे CoinsWitch एप्लीकेशन के अंदर में और यहाँ पर ओटीपी को एंटर करेंगे।
OTP enter करने के बाद आपको सिंपली इस आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही जो भी बैंक डिटेल आपने Coinswitch एप्लीकेशन के अंदर में ऐड की थी वो सक्सेसफुली यहाँ पर वेरीफाइड हो जाती है और एप्लीकेशन के अंदर आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज भी आ जाएगा, bank verification complete, congrats, you have successfully added your bank account. Note, deposits and withdrawals from other accounts will not be accepted. So जो भी Bank Account आपने यहाँ पर ऐड किया है, इसी Bank Account के थ्रू आप एप्लीकेशन के अंदर में मनी को डिपॉजिट भी कर सकते हैं और इसी के थ्रू आप मनी को विड्रॉ भी कर सकते हैं। इसके अलावा किसी भी और अकाउंट के थ्रू आप ना ही मनी डिपॉजिट कर पाएंगे ना ही विड्रॉ।
दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ। स्टिल अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप हमें अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम आपके क्वेश्चन का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thanks for watching, bye bye.